Hello everyone, my name is Narendra Kumar and I welcome you all at the Chandigarh Career Group. So guys, आज जो करंट अफेयर हैं सोलह और सत्रह मई के हम करंट अफेयर को कवर करने वाले हैं। बेसिकली मैं बात करता हूँ सोलह की, तो यहाँ पे आपको संडे देखने को मिलेगा और संडे को जो है कोई भी ज़्यादा करंट अफेयर नहीं आते हैं, और जो है मंडे को सत्रह देखने को मिलेगा और जहाँ पे आपको अच्छे खासे करंट अफेयर देखने को मिलेंगे। ये जो करंट अफेयर होने वाले हैं they are quite relevant for the C D S, C A P F, N D A, S S C as well as State Public Service Commission examination. यदि आप इस वीडियो का पूरे तरीके से जो है यूटिलाइज करना चाहते हो, for that you have to participate, because more you will participate more you will learn. और यदि हम कोटेशन की बात करते हैं, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. और इसी पॉजिटिव नोट के साथ कहीं ना कहीं हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, जहां पे सबसे पहले हमारे पास इंपॉर्टेंट डेज एंड इवेंट्स की कैटेगरी है। और इंपॉर्टेंट डेज एंड इवेंट्स की यदि मैं बात करता हूं तो आज हमारे पास जो है सिक्सटीन्थ ऑफ मई की बात आती है। सिक्सटीन्थ ऑफ मई को जो है एक इंपॉर्टेंट डे ऑब्जर्व किया गया है, जिसका नाम जिसका जो नाम था International Day of Living Together in Peace. और ये कहीं ना कहीं जो डे है ये प्रमोट करता है कि सबको क्या रहना चाहिए, सबको शांतिपूर्वक रहना चाहिए और जो है एक यूनिटी जरूर होनी चाहिए। ये कहीं ना कहीं यूनिटी एंड पीस को प्रमोट करता है International Day of Living Together in Peace, जो कि ऑब्जर्व किया जाता है सिक्सटीन्थ ऑफ मई को, राइट। उसके बाद जो सेवनटीन्थ ऑफ मई को आपको डे ऑब्जर्व करने देखने को मिलेगा, ये कौन सा डे, डे देखने को मिलेगा, इसका होगा World Telecommunication and Information Society Day. Seventeenth of May को जो आपको डे ऑब्जर्व करने को मिलेगा वो है World Telecommunication and Information Society Day. और यदि मैं इसकी थीम की बात करता हूं तो थीम है accelerating digital transformation in the challenging times. Theme क्या है? Accelerating digital transformation in challenging times. और ये जो ऑब्जर्व किया जाता है, ये जो सेवनटीन्थ ऑफ जो मई है इसको ऑब्जर्व किया जाता है as World Telecommunication and Information Society Day, because हुआ क्या था कि जो कि seventeenth of May nineteen sixty nine को जो फाउंड किया गया था इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन को। जब इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन को यूनियन को जो है फाउंड किया जाता है in the year nineteen sixty nine, after that क्या कर लिया जाता है, सेवनटीन्थ ऑफ मई को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दिया जाता है as a World Telecommunication and the Information Society Day. यदि मैं बात करता हूं इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के बारे में, तो इसको जो फाउंड किया गया था, इसको फाउंड किया गया था in the year seventeenth May eighteen sixty five. Seventeenth May eighteen sixty five. यहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा कि फाउंड तो इसको बेसिकली जो है ये किया गया था, लेकिन मेन जो फोर्स जो आया था ये आया था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। और यदि मैं बात करता हूँ इसके सेक्रेटरी जनरल की, तो सेक्रेटरी जनरल कौन देखने को मिलेंगे, होलिन जॉर्ज आपको देखने को मिलेंगे, सेक्रेटरी जनरल देखने को मिलेंगे। और यदि मैं हेडक्वार्टर की बात करता हूं तो हेडक्वार्टर आपको कहां पे देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। I hope ये पॉइंट कहीं ना कहीं आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे।
सबसे पहले आपसे क्या पूछा जा सकता है? आपसे पूछा जा सकता है सर सिक्सटीन्थ ऑफ मई को हम ऑब्जर्व करते हैं, क्या ऑब्जर्व करते हैं? International day for living together in a peace. क्या होगा जो सिक्सटीन्थ ऑफ मई होगा, ये होगा international day of living together in peace. और यदि मैं सेवनटीन्थ ऑफ मई की बात करता हूं तो आपको क्या देखने को मिलेगा? World telecommunication and information society. World telecommunication and information society कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा। और ये जो डे है ऑब्जर्व किया गया था I T U के द्वारा, जिसको हम इंटरनेट इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन भी कहते हैं। इन्होंने नाइनटीन सिक्सटी नाइन के बाद सेवनटीन्थ ऑफ मई को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दिया as a world telecommunication and information society day. और यदि मैं I T U के बारे में बात करता हूं तो आपको ये देखने को मिलेगा, इसको फाउंड किया गया था in the year eighteen sixty five. और यदि मैं बात करता हूं इनके सेक्रेटरी जनरल की, कौन देखने को मिलेंगे? हेलिंजो। और जो है यदि मैं बात करता हूं हेडक्वार्टर की, तो हेडक्वार्टर कहां पे देखने को मिलेगा? जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर देखने को मिलेगा। इसके बाद बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट डे की तरफ, जहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा? World hypertension day. आपको क्या देखने को मिलेगा? World hypertension day. अब ये हाइपरटेंशन होता क्या है सर? ये हाइपरटेंशन ये होता है जब आपका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई हो जाता है तो उसी स्टेज को हम क्या कहते हैं, उसी को हम हाइपरटेंशन कहते हैं। तो ये जो वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे था इसको ऑब्जर्व किया गया था कब? सेवनटीन्थ ऑफ मई को। और यदि मैं इसकी थीम के बारे में बात करता हूँ तो थीम आपको क्या देखने को मिलेगी? थीम आपको देखने को मिलेगी measure your blood pressure accurately. आपको क्या करना है? आपको अपना ब्लड प्रेशर को एक्यूरेटली मेजर करना है, कंट्रोल करना है, तभी आप क्या कर सकते हो, आप जो है ज़्यादा लंबे समय तक जो है जी सकते हो। So measure your blood pressure accurately, control it and live longer. ये बेसिकली क्या देखने को मिलेगा आपको? वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे की थीम देखने को मिलेगी। और यदि मैं बात करता हूँ किसके बारे में, यदि मैं बात करता हूँ United Nation global road safety week के बारे में, तो ये बेसिकली क्या देखने को मिलेगा? ये स्टार्ट होता है सेवनटीन्थ मई से और चलता है ट्वेंटी थ्री मई तक, right. So quite important for your examination कि रिसेंटली जो है क्या किया गया, United Nations global road safety week जो था इसको ऑब्जर्व किया गया। तो आपसे पूछा जा सकता है ये कौन कब से कब तक ऑब्जर्व किया गया? इसको ऑब्जर्व किया गया from the seventeenth of May up to the twenty three of May. और सर ये जो है रोड सेफ्टी जो वीक है किसके द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है? ये इसको ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिसको फाउंड किया गया था in the year nineteen forty eight, जिसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर देखने को मिलेगा। और यदि मैं इसके है जो डायरेक्टर जनरल है इनके बारे में बात करता हूं तो ये आपको कौन देखने को मिलेंगे? टेड्रोस अधानोम आपको देखने को मिलेंगे। I hope यहाँ तक आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। सो गाइज ये थे हमारे पास जो हमारे पास इंपॉर्टेंट डेज थे सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ मई के, राइट। एक हम इनका क्विक रिव्यू लेंगे, आफ्टर that हम अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ेंगे। सिक्सटीन्थ ऑफ मई को आपको क्या देखने को मिलेगा? International day of living together in a peace. Seventeenth May को आपको क्या देखने को मिलेगा? World telecommunication and information society day. और यदि मैं इसकी थीम के बारे में बात करता हूँ, थीम क्या हो गई? Acceleration accelerating digital transformation in challenging time. आपको क्या करना है, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को कहीं ना कहीं क्या करना है, एक्सेलरेट करना है in this pandemic time, in this challenging time. यदि इसको जो है फाउंड किसके द्वारा किया गया था, I T U के द्वारा फाउंड किया गया था। I T U stands for the International Telecommunication Union, जिसको फाउंड किया गया था in the year eighteen sixty five. और यदि मैं इसके सेक्रेटरी जनरल की बात करता हूँ, हॉलिन जो होंगे, और हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, जेनेवा के अंदर देखने को मिलेगा। यदि मैं बात करता हूँ वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे के बारे में, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा सेवनटीन्थ ऑफ मई को। और इसकी जो थीम थी, theme will be quite important for your examination, जो कि आपको क्या करना है, याद रखनी है, measure your blood pressure measure your blood pressure accurately, control it and live longer. यदि मैं United Nation Global Road Safety Week की बात करता हूं तो ये चलेगा from the seventeenth of May up to the twenty three of May. और यदि मैं इसके बारे में बात करता हूं तो इसको जो है होस्ट किया जाता है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। और डब्ल्यू एच ओ की यदि मैं बात करता हूं, फाउंड किया गया था in the year nineteen forty eight, headquarter आपको जिनेवा के अंदर देखने को मिलेगा और डायरेक्टर जनरल कौन होंगे, टेड्रोस अधानोम होंगे। अब बढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ, जहां पे हमें क्या देखने को मिलेगा, awards, honour and persons in news देखने को मिलेंगे। सबसे पहले क्या देखने को मिलेगा, जो ये पर्सनैलिटी है इनका नाम क्या है, गुंजन सिंह। ये गुंजन सिंह जो है क्या बन गए, न्यू चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गया किसके, जो बाटा ब्रांड है, ठीक है। बाटा के बारे में I hope आप सबको पता होगा, फुटवियर से रिलेटेड जो है ब्रांड है ये। तो इसके जो है नए सी ई ओ कौन बने हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने हैं गुंजन शाह। यदि मैं बात करता हूँ किसके बारे में, नीरा टंडन के बारे में, तो नीरा टंडन बेसिकली इनको अपॉइंट किया गया है as a White House senior adviser. तो ये जो पर्सनैलिटी है ये बेसिकली क्या बन गई है, ये जो बन गई है व्हाइट हाउस जो है कहाँ पे देखने को मिलेगा, यू एस ए के अंदर देखने को मिलेगा, यहाँ की जो है सीनियर एडवाइजर बन गई हैं। तो यहाँ से आपको दो पॉइंट याद रखने हैं, एक आपको गुंजन शाह के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए कि ये क्या बन गए हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गए हैं किसके, बाटा के। और यदि मैं बात करता हूँ नीरा टंडन की, ये बेसिकली इंडो अमेरिकन है। और यदि मैं इनके बारे में बात करता हूँ तो इनको जो है अपॉइंट किया गया है एज अ जो adviser in the in the White House. अब एक बुक जो है काफ़ी न्यूज़ में है जो कि आपको याद रखना है, सिक्किम से रिलेटेड जो है ये आपको देखने को मिलेगी, Sikkim a history of the intrigue and the alliance. ये किसके द्वारा जो है बुक लिखी गई है, इसके जो राइटर है इनका नाम है प्रीत मोहन सिंह मलिक। इनका नाम क्या है, प्रीत मोहन सिंह मलिक। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए बुक का नाम क्या है, Sikkim a history of intrigue and the alliance, right. Sikkim a history of intrigue and alliance, ये बेसिकली किसके द्वारा लिखी गई है, प्रीत मोहन सिंह के द्वारा लिखी गई है, प्रीत मोहन सिंह के द्वारा लिखी गई है, राइट। ये कहीं ना कहीं पॉइंट जो है आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अब ऑबिचुरीज के ऊपर यदि हम मूव करते हैं तो आपको क्या देखने को मिलेगा, एक जो थे इनका नाम क्या था, ये B C S B C C I के रेफरी थे, इनका नाम क्या था, राजेंद्र सिंह, ठीक है, जी आएगा बीच में, राजेंद्र सिंह जडेजा, इनकी रिसेंटली क्या हो गई है, डेथ हो गई है। तो ये किसके साथ एसोसिएटेड थे? ये बेसिकली क्रिकेट के साथ एसोसिएटेड थे, बस पता होना चाहिए। अब एक कांग्रेस के एम पी है जिनका नाम है राजीव सताव। ये जो राजीव सताव है ये बेसिकली कांग्रेस के एम पी थे, इनकी भी रिसेंटली डेथ हो गई है। तो राजीव सताव ये रिलेटेड कहीं ना कहीं किसके साथ है, पॉलिटिक्स के साथ रिलेटेड है। I hope ये कहीं ना कहीं मुद्दे आपको अच्छे समझ में आए होंगे। यदि मैं नेशनल इवेंट्स की बात करता हूँ, आज हमारे पास कोई भी नेशनल इवेंट्स नहीं है। इंटरनेशनल इवेंट्स की बात करता हूँ, कोई भी इंटरनेशनल इवेंट्स नहीं है। स्पोर्ट्स की बात करता हूँ, स्पोर्ट्स में हमारे पास एक न्यूज़ है जहाँ पे क्या हुआ है, जो इटालियन ओपन टाइटल की यदि मैं बात करता हूँ, if I I will talk about Italian Open title, तो आपको क्या देखने को मिलेगा सर, ये किसने जीता है? ये जीता है रफाएल नडाल ने। इसको किसने जीता है? रफाएल नडाल ने जीता है। और ये बेसिकली क्या है, इन्होंने जो वर्ल्ड नंबर वन जिनका नाम क्या है नोवाक जोकोविच, इनको जो है क्या किया है, हराया है। तो आपसे पूछा जा सकता है रिसेंटली जो है इटालियन ओपन टाइटल ये किसके द्वारा जीता गया? सर इसको जो है जीता गया रफाएल नडाल के द्वारा, राइट। ये कहीं ना कहीं पॉइंट आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। यदि मैं रिपोर्ट्स एंड इंडेसिस की बात करता हूं तो आज हमारे पास कोई भी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट नहीं है। डिफेंस की बात करता हूं, कोई भी डिफेंस न्यूज़ नहीं है। गवर्नमेंट स्कीम कोई नहीं है। पॉलिटी में भी कोई करंट अफेयर नहीं है। इन्वायरमेंट में कोई करंट अफेयर नहीं है। कोविड नाइन्टीन की वजह से सबमिट ऐसे कोई नहीं हो रही है। साइंस एंड टेक में हमारे पास एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है जहाँ पे क्या हुआ है, आई I T रोपड़ ने जो है डेवलप किया है क्या, portable eco friendly mobile cremation system. अब सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे बड़ी बात, मोबाइल जब हम क्या करते हैं, यदि हम मोबाइल को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं, जलाना चाहते हैं, तो इसके अंदर आपको क्या देखने मिलेंगे, आपको देखने को मिलेंगे सेमीकंडक्टर्स, राइट। और ये सेमीकंडक्टर्स क्या होते हैं, ये बेसिकली जो है, ये जो सेमीकंडक्टर्स हैं ये बहुत ज़्यादा आपकी क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा पॉल्यूट करते हैं इन्वायरमेंट को। अब पॉल्यूट करते हैं, इसलिए इन्होंने क्या किया है कि eco friendly mobile cremation system को किस क्या किया है, डेवलप किया है। तो आपसे एग्जाम में इजीली पूछा जा सकता है कि रिसेंटली ऐसे कौन सी जो आई I T है, कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने eco friendly mobile cremation system को क्या किया है, लॉन्च किया है। तो what should be your answer, आपका आंसर होना चाहिए सर I I T रोपड़ ने किया है। I hope कहीं ना कहीं आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। इसके बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, इकोनॉमी का सेक्शन देखने को मिलेगा जहां पे कोई भी करंट अफेयर नहीं है। और इसी के साथ ये करंट अफेयर की वीडियो यहीं पे एंड होती है। यदि आप जो है क्या करना चाहते हो, यदि आप पीडीएफ चाहते हो तो आपको पीडीएफ कहाँ पे देखने को मिलेगी, जो चंडीगढ़ करियर ग्रुप का टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप जाके विजिट कर सकते हो और आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगी। यदि मैं बात करता हूँ किसके बारे में, यदि आपने इस लेक्चर को अप्रिशिएट किया है, यदि आपको कुछ समझ आया है तो आप क्या कर सकते हो, लाइक कर सकते हो और लाइक कर सकते हो, और जो भी आपको सजेशन देने हैं वो आप कमेंट बॉक्स के अंदर दे सकते हो, right. And if you think that is it is worth, कहीं ना कहीं आपको वर्थ लगता है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करने में इसको, तो आपको करना चाहिए, otherwise there is a no need. और thank you so much.